हाय, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे, सुखी होंगे, स्वस्थ होंगे। ये जो रीडिंग है ये है GEMINI के लिए, जो मिथुन राशि है उस उसके लिए ये जो MIDAUGUST की रीडिंग है 15 से 30 तारीख तक जो भी एनर्जीज रहेंगी हम इस रीडिंग में देखेंगे। तो अगर आपका sun sign, moon sign, rising sign plus आपका नॉर्थ नोड अगर GEMINI में है, मिथुन राशि में है, तो ये जो रीडिंग है आप लोगों के लिए है। तो हम शुरू करेंगे TAROT के साथ। मेरे पास कुछ ऑरेकल कार्ड्स भी हैं, वो भी देखेंगे हम। यह है मेरा फेवरेट एवरीडे TAROT डेक, खूबसूरत रंग है इसके। शुरू कर लेते हैं, शफल कर लेते हैं कार्ड्स को। Gemini, Gemini, thank you so much. Gemini, Gemini, thank you. वो हम्म ये कुछ अच्छा संकेत नहीं दे रहे हैं कार्ड्स। खैर देखते हैं। <laughs> हम्म अभी कुछ नहीं बोलती मैं, लेकिन कार्ड्स देखकर बोलेंगे। लेकिन ये कुछ अच्छे संकेत नहीं है कार्ड्स के। दो बार और शफल शफल करेंगे। One more time. Thank you so much. Thank you. Thank you. Gemini, thank you. <sighs> Seriously? One more time. All right, thank you. जैसे ना मुझे पता क्या नज़र आया शफल करते वक्त, मुझे नज़र आया जैसे कुछ टूट रहा हो, कुछ बिखर रहा हो, टू बी ऑनेस्ट। देखते हैं बाकी ये किसके बारे में संकेत देता है। Bottom of the deck, six of swords, movement, कहीं और शिफ्ट होना जैसे। हम्म कुछ लोगों के लिए ये ब्रेकअप है, टू बी ऑनेस्ट। आप अपने रिलेशनशिप से मूव ऑन हो रहे हैं और ये काफ़ी लंबा रिलेशनशिप था, ऐसा नहीं था कि ये कोई टेम्प्ररी, इसमें इस ये काफ़ी लंबा रिलेशनशिप चला आपका, लेकिन कुछ हुआ जिससे कि आप अब इससे मूव ऑन हो रहे हैं। इस कुछ लोगों के लिए ये डिवोर्स है, हो सकता है इसमें बच्चे भी आपके इन्वॉल्व हों।
मुझे लग रहा है आपको आपके बच्चे की कस्टडी मिल सकती है और आप इस रिलेशनशिप से मूव ऑन हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए ये अब्रॉड स्टडी है, आप अब्रॉड में स्टडी करना चाहते थे और आपका, आपको वीज़ा जो है वो मिल, मिल जाएगा successfully. Libra, Aquarius, GEMINI, souls energy. बाकी आपके कार्ड्स देखते हैं अभी हम। हम्म, सिक्स ऑफ पेंटिकल, डेफिनेटली ये लीगल केस है कुछ लोगों के लिए। मैरिज के लिए हो सकता है आप, आप मैरिज में हो, एक ऐसी मैरिज में हो जहाँ पर इक्वल गिव एंड टेक ना हो, इक्वली, इक्वली आपको प्यार ना मिला हो, इज्जत ना मिली हो, रिस्पेक्ट ना मिली हो, और इसकी वजह से अभी आप इस रिश्ते से मूव ऑन होना चाहते हैं क्योंकि आपको बैलेंस चाहिए आपकी लाइफ में। अनदर सिक्स, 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 हम्म, डेफिनेटली ये रिलेशनशिप के बारे में है। अगर ये डाइवोर्स नहीं है तो ये वैसे जो आपका रिलेशनशिप है बहुत लंबे समय तक हो सकता है छः साल तक ये रिलेशनशिप चला हो, अब आप उसे ख़त्म करना चाहते हैं क्योंकि आप खुश नहीं हैं, आपको पता है इसमें बैलेंस नहीं है और आप अब इससे मूव ऑन होना चाहते हैं। अगर ये लीगल मैटर है तो फतेह आपकी होगी, ये उसके बारे में भी संकेत देता है। जो भी आपका लीगल मैटर है उसमें आपकी जीत हो सकती है। अर्थ एनर्जी है ये, Taurus, Virgo, Capricorn. Queen of wands, definitely आप एक नई बिगिनिंग चाहते हैं, पैशनेट। ये देखिए, ये जो क्वीन है ये, ये आम, अकेली है, ये सिंगल है, it's like a boss energy, you know. वो सिंगल है, उसे पता है उसे क्या चाहिए और उससे कम उसे कुछ जो भी उसके रास्ते में आएगा वो उसे स्वीकार नहीं करेगी। उससे कम उसे जो भी मिलेगा ना वो उसे डिस्कार्ड कर देगी क्योंकि उसे पता है उसकी सेल्फ वर्थ क्या है। उसने खुद को इतना प्यार देना शुरू कर दिया है, इतनी खुद को इज्जत देनी शुरू कर दी है कि अब उसे कम नहीं चाहिए, जो उसे चाहिए उसे बस वो ही चाहिए। और मुझे लग रहा है आप में से बहुत सारे लोग जो भी रिलेशनशिप में है उससे खुश नहीं हैं और आप कुछ नया चाहते हैं। Six of Cups, another six, three six guys, you kidding me? Wow, this is good, GEMINI. That's why I was... <sighs> बच्चे इन्वॉल्व हो सकते हैं इस सिचुएशन में। अगर बच्चे इन्वॉल्व नहीं हैं तो ये जो भी शख्स था ना, ये आपका सोलमेट था और इसके साथ ना आपने बहुत सारे सपने देखे, बहुत सारे सपने सजाए, अपने जीवन को आप इस तरीके से बिताना चाहते थे इस शख्स के साथ। आपके बहुत सारे सपने थे, लेकिन इस शख्स ने ना कुछ ऐसी चीज़ें कर दी कि वो बैलेंस टूट गया, वो बैलेंस जो है वो टूट गया। हो सकता है ये शख्स आ, किसी और शख्स के कांटेक्ट में चला गया हो, इसकी वजह से भी आप हर्ट हो गए हों। हो सकता है मैं मैं डायरेक्टली ऐसे शब्दों को इस्तेमाल नहीं करती, पर मैं उम्मीद करती हूँ आप समझ रहे हैं मैं किसकी ओर इशारा कर रही हूँ।
आ, ये शख्स किसी और शख्स के साथ इन्वॉल्व हो सकता है जिसकी वजह से आप बहुत हर्ट हो गए और इसीलिए आपने अब इस रिश्ते को ख़त्म करने की आ, का विचार बना लिया। और अगर आप ये चाहते हैं तो आप सक्सेसफुली उससे मूव ऑन भी हो सकेंगे। ये जो क्वीन है ना, इसका कोई इसे कोई रिग्रेट नहीं होता। इसका जो भी डिसीजन ये लेती है ना, इसके लिए उसके मन में रिग्रेट नहीं होता, क्योंकि इसे पता है ये इतनी वाइज होती है, इसे पता है ये जो कर रही है वो ठीक कर रही है और इसे ये पता है कि ये क्या डिज़र्व करती है। और उसकी वजह से इसके जो चॉइसेस हैं, इसकी जो डिसीजंस हैं, वो इतने वाइज, इतने पावरफुल होते हैं ना कि ये दिनों दिन में अपनी जो तकदीर है उसे बदल सकती है। जिससे मुझे ये भी पता चलता है कि जब ये रिश्ता ख़त्म होगा, हो सकता है कुछ दिन आप आपकी एनर्जी डाउन रहे, लेकिन बहुत जल्द आप दोबारा खड़े हो जाएंगे, अपनी ज़िंदगी की रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझेंगे और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की दोबारा कोशिश करने लगेंगे। लेकिन फ़तेह आपके आपके हक में मुझे नज़र आ रही है, जीत आपके हक में मुझे नज़र आ रही है। King of Wands, you serious? We have a couple here. ये जो शख्स जो आप जिसके साथ आपका रिश्ता ख़त्म होगा, ये हो सकता है आपका सोलमेट हो, मैं मान गई, लेकिन सोलमेट्स हमारे बहुत सारे हो सकते हैं। TWINFLAME हमारा एक ही होता है, अर्धनारीश्वर, जो हमारा अदर हाफ। इस रिलेशनशिप के ख़त्म होने के बाद आप अपने TWINFLAME से मिलेंगे। Queen of Wands, King of Wands. ये शख्स फायर साइन हो सकता है, सेजिटेरियस, लियो, एक्वेरियस, हाइट में काफ़ी लंबा होगा। इस शख्स के जो कपड़े पहनने का अंदाज़ होगा वो बहुत ही खूबसूरत होगा। ये बहुत ही क्लासी कपड़े पहने पहनता होगा ये शख्स। और जब आप इस शख्स से मिलेंगे ना, my God, I am feeling like, कैसे कहूँ मैं उन्हें शब्दों में, आपको uh, आपके सेवन चक्रास जो हैं, स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी हो सकती है आपकी। मुझे इतने चिलिंग <laughs> एनर्जी महसूस हुई ना, चिल्ड एनर्जी, मैं इसे कैसे शब्दों में बयान करूं। ये आपका TWINFLAME है ये शख्स। यहाँ पर हमारे पास सिक्स ऑफ कप्स भी हैं, तो ये जो आप अल्टीमेट पीस और रिलेशनशिप चाहते हैं ना, ये वो शख्स उस चीज़ को पूरा करेगा आपके लिए। पास्ट में जो ये शख्स था, आ, ये सोलमेट था आपका, लेकिन ये शख्स आपके उम्मीदों से थोड़ा खरे, जैसे आपकी आपकी उम्मीदों पर आ, कैसे कहते हैं वो, आपकी उम्मीदों पर आ, खरा नहीं उतरा। लेकिन ये जो शख्स है ना, आ, ये आपकी सभी विशेस को पूरा करेगा। देखिए, आप क्वीन है और ये किंग है, तो आपका ओहदा सेम होगा, आपकी चॉइसेस एक जैसी होंगी, आपका ज़िंदगी को देखने का नज़रिया एक जैसा होगा, आपके जो सपने हैं वो एक जैसे होंगे, आप एक जैसी सक्सेस चाहेंगे, तो ऑटोमेटिकली लाइफ में बैलेंस होगा, स्टेबिलिटी होगी, राइट?
तो मुझे ये आने वाले समय में ये लग रहा है कि अभी फ़िलहाल आपके लिए मुझे एक ब्रेकअप नज़र आ रहा है जो कि आप बहुत लंबे समय से इस रिलेशनशिप में हो सकते हैं, लेकिन आप खुश नहीं हो सकते। लेकिन देखिए ये जनरल रीडिंग है, हो सकता है ये मैसेज आपके साथ रेजोनेट ना हो, लेकिन मुझे नज़र आ रहा है अगर ऐसा कुछ है तो आने वाले समय में आप अपने TWINFLAME से मिल सकते हैं। और ये जो शख्स है ये बाकमाल होगा, इससे आपकी सभी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी। मेरे ख्याल से आप बचपन में अपनी शादी के लिए, अपने पार्टनर के लिए जो भी सपने देखते थे ना कि आपका पार्टनर ऐसा होना चाहिए, वो ऐसा होना चाहिए, ये पर्सन एग्जैक्टली वैसा होगा, एग्जैक्टली वैसा होगा। और आपको यही आपके लिए सबसे बड़ा साइन होगा कि जब आप इस शख्स को मिलेंगे ना, आप जब इसको ऑब्जर्व करेंगे तब आपको आपकी इंस्टिंक्ट कहेगी अरे ये तो वैसा ही है जैसा मैं सोचती थी, जब सोचता था। तो वो साइन है आपके लिए कि वो शख्स आपका TWINFLAME होगा और ये आपको बहुत खुश देगा, बहुत सारी खुशियां देगा ये शख्स। और जो भी ये पास्ट में होगा ब्रेकअप जो मुझे नज़र आ रहा है जिसके बारे में हमने बात की है, इससे आपकी एक्चुअली ग्रोथ होगी। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों को ये वियर्ड लगे सुनने में, लेकिन कुछ एंडिंग्स जो होती हैं ना वो कुछ ऐसे दरवाज़ों को खोल देती हैं, ऐसी न्यू बिगनिंग कर देती हैं हमारी लाइफ, लाइफ में जिन्हें शब्दों में बयान करना भी मुश्किल है। तो ये जो एंडिंग है ना ये एक्चुअली पॉजिटिव एंडिंग है। इससे बहुत सारे रास्ते खुल जाएंगे आपके, बहुत सारे रास्ते आप सोच भी नहीं सकते। आप सबसे पहले तो ये जो शख्स है ये आपकी लाइफ में आ जाएगा, स्टेबिलिटी आ जाएगी, CAREER भी आपका बहुत आगे बढ़ सकता है। ये बॉस एनर्जी है, ये, ये क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की बॉस, अपने दम पर अप, अपनी स्टेटस को हासिल करना, ये वो एनर्जी है। तो सभी ओर से मुझे आपके नए पोर्टल्स जो है आ, खुलते हुए नजर आ रहे हैं आने वाले टाइम में। अब हम जो आपके एफर्मेशंस हैं वो देख लेते हैं। For Gemini, thank you so much Gemini, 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 Mithun Rashi, thank you. I am prosperity. आपको कोई मटेरियल गेन हो सकता है अगर आप लीगल केस में हैं तो आ, उसमें आपकी फतेह भी हो सकती है और आपको मटेरियल गेन भी मिल सकता है। कुछ लोगों के लिए ये जब आप इस रिलेशनशिप से बाहर निकलेंगे कोई अनएक्सपेक्टेड मॉनेटरी हेल्प आपको कहीं से मिल सकती है। जैसा कि मैंने पहले कहा, बहुत सारे रास्ते खुल सकते हैं आपके। I am appreciated. इस क्वीन को पता है कि इसकी, इसकी अहमियत क्या है और ये क्या डिज़र्व करती है। अगर दूसरे लोग इसे वो इज्जत नहीं देंगे ना तो ये अपने आप उन लोगों से दूर हो जाएगी और खुद को अपने आप अपनी तरफ से खुद को इज्जत देगी।
ये बहुत कॉन्फिडेंट एनर्जी है गाइस, ये डरती नहीं है क्वीन के किसी, किसी से भी, किसी भी तकलीफ से नहीं डरती। ये ज़िंदगी को आ, पूरे तरीके से जीने में आ, विश्वास रखती हैं। ये वो एनर्जी है और उसकी वजह से ना, क्योंकि ये खुद को इतना प्यार करती है, खुद को इतनी इज्जत देती है, इसके आसपास के लोग ऑटोमेटिकली इसे प्यार देंगे, इज्जत देंगे। और जो जो लोग नहीं देंगे ना, ये बस उन्हें कट ऑफ, उनसे दूर हो जाती है ये, ये अपने आप। लेकिन वो भी लोग इसकी बैक के पीछे भी ना इसकी सराहना ही करेंगे। I am sincere, आप यही सिंसियर एनर्जी चाहते हैं। देखिए सिक्स ऑफ कप्स के नीचे ये कार्ड निकला है, तो आप ऑनेस्टी चाहते हो। मुझे डेफिनेटली लग रहा है कि आप में से कुछ लोग एक ऐसे रिलेशनशिप में थे जो कि पहले तो बहुत लंबा चला, बहुत प्यार था, खुशियाँ थी, लेकिन ये शख्स किसी और शख्स के साथ इन्वॉल्व हो गया और इसकी वजह से आप हर्ट हो गए। लेकिन आप चाहते हैं एक ऐसा खूबसूरत रिश्ता है जो कि है आपके लिए आने वाले समय में। I am helpful, ये एंड यांग है, बैलेंस्ड है, तो आप कुछ दोनों दोनों जन मिलकर कुछ ऐसा भी कर सकते हैं जिससे कि बाकी के जो लोग हैं उन्हें आप हेल्प कर सकें। मुझे इन्फ्लुएंसर शब्द सुन रहा है, मुझे लग रहा है आप में से बहुत सारे लोग जब इस शख्स से मिलेंगे तो आप शायद कोई यूट्यूब यूट्यूब चैनल भी अपना बना सकते हैं जिसमें आप लोगों को इन्फ्लुएंस कर सके। बहुत बड़ी ऑडियंस मुझे नज़र आ रही है। पावर कपल हैं गाइस, ये तो चुटकियों में ऑडियंस को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हैं। अगर आप ऐसा कुछ करना भी चाहते हैं ना तो भी ये आपके लिए भी एडवाइस है कि आप ऐसा कर सकते हैं, आप काफ़ी सक्सेसफुल रहोगे उसमें। मुझे ये भी नज़र आ रहा है कि आ, आपके इस शख्स के साथ, हो सकता है अभी आपके कुछ बच्चे ऑलरेडी हों, लेकिन इस शख्स के साथ भी आपके दो बच्चे मुझे नज़र आ रहे हैं। अगर आप और बच्चे चाहते हैं तो ये शख्स ये शख्स ना बहुत काइंड होगा, पैशनेट बहुत होगा, रोमांटिक बहुत होगा, लेकिन ये बहुत काइंड भी होगा, खासकर बच्चों के साथ ये बहुत काइंड होगा ये ये शख्स। अगर आपके ऑलरेडी बच्चे हैं तो ये उन्हें, उन बच्चों को भी बहुत प्यार देगा। डेफिनेटली बहुत ही आ, अच्छी अच्छी एनर्जी है। हालांकि कुछ ब्रेकअप मुझे नज़र आ रहा है, लेकिन फिर भी उसके बाद बहुत अच्छी एनर्जी आप लोगों के लिए मुझे नज़र आ रही है। तो ये है GEMINI मिथुन राशि के लोगों के लिए GUIDANCE. अब तक के लिए फ़िलहाल इतना ही। मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली रीडिंग में बहुत जल्द। तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और कमेंट कीजिए गाइज। कमेंट करने से ना मुझे बहुत हिम्मत मिलती है, बहुत मेरा मनोबल बढ़ता है। तो मेरा मनोबल बढ़ाने के लिए प्लीज़ जो है आ, आप कमेंट कीजिए, ठीक है। तो अभी मैं चलती हूँ, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।